एक गाउ में अर्जुन नाम का साहुकार रहता था। उसके परिवार में उसका सिर्फ एक बेटा था जिसका नाम विनय था जो विदेश में अपनी पढ़ाई पूरी करने गया हुआ था। अर्जुन की पतनी बहुत पहले ही मर चुकी थी। अर्जुन अपने घर में अपने दो नौकर रिशब और निलेश के साथ अकेला ही रहता था। वो दोनों नौकर अर्जुन के घर में बहुत सालों से काम करते थे। अर्जुन को इन दोनों पर बहुत भरोसा था। पर दोन थी कि उसे मरने के बाद उसी ताबूत में डाल कर दफनाया जाए और एक दिन अरजुन की अपनी बीमारी के कारण मौत हो गई अरजुन के नौकर रिशब ने उसके छोटे बेटे विने को उसके पिता के मरने की खबर बताई विने ये खबर सुनकर बहुत दुखी हो जाता है और फोन पर ही रोने लगता है और बोलता है विने पहली फ्लाइट पकड़ कर अपने गाव आ जाता है और अपने पापा की लाश को देख कर फूट फूट कर रोता है पापा आप भी छोड़ के क्यों चले गए आपके सिवा मेरा इस दुनिया में कोई नहीं था अब मैं आनात हो गया हूँ मैं आनात हो गया पापा अरजुन के पड़ोसी विने को बोलते हैं रो मत बेटा हम सब तुम्हारे परिवार जैसे ही हैं पापा ने बरने से पहले एक ताबूत बनवाया था और इनकी एक्छे थी कि हम उन्हें उसी ताबूत में रखे और उन्हें दफनाया जाए हाँ चोटे मालिख आपके पापा ने मुझे भी ये बात बताई थी वो ताबूत उन्होंने नीचे वाले कमरे में रखा हुआ है पर उसकी चाबी हमारे पास नहीं है हाँ मुझे पता है पापा को उस कमरे के आस-पास किसी का भी जाना पसंद नहीं था और इस कबरे की चाभी एक मेरे पास भी है और वियने नौकरों को चाभी देकर ताबूत मंगवाता है ये लो चाभी और ताबूत ले आओ और दोनो नौकर ताबूत लेने चले जाते हैं देखू ज़रा बुट्ठे ने इस कमरे में ऐसा क्या रखा है तो ताला लगा कर रखता था ऐसा मत बोल निलेश वो हमारे मालिक थे हमें उनकी इज़त करनी चाहिए ए ना अब तो नहीं है अब तो बुद्धा मर गया तेरे को करनी है तू कर चाप लूज कहीं का ला चाप भी धर दे निलेश रिशब के हाथ से चाप भी छीन लेता है निलेश कमरे का ताला खोलता है वहां बहुत सारी कीमती चीज़े होती है पुरानी किताबे ट्रोफी, मैडल और बहुत सारी पुरानी कीमती चीज़े रखी हुई थी और कमरे के बीचो बीच वही ताबूत था जो अरजुन ने अपने लिए बनवाय हुआ था। वो बहुत ही कीमती नजर आ रहा था। पुलूस कहीं का। किसी को बताया ना तो बहुत पितेगा। और हां तेरे को बचाने भी कोई नहीं आएगा। ये मालिक की आखरी एक्षा थी। उन्हें इसी ताबूत में रखकर दफनाया जाए। अगर उनकी एक्षा पूरी नहीं हुई तो उनकी आत्मा भटकेगी। और उन्हें शांती भी नहीं मिलेगी। निलेश बोलता है। जब किसी को कुछ भी बोलने की जरूरत नहीं है। और उसे भगा देता है। निलेश का दोस्त एक बढ़ाई था जो लकडियों की अलमारी, ताबूत, कुरसी, टेबल, बेड और लकडी से बहुत सारी चीजे बना सुन यार, क्या तेरी दुकान पर एक ताबूत है सस्ता सा। है, क्यों क्या हुआ, कौन मर गया। जादा सवाल मत पूछ, बाद में तसली से तेरे को सब बताऊंगा, पस तू जो मेरे मालिक के घर के पास पार्क है, वहां लिया। और कोई पूछे, तो किसी को कुछ भी मत बताईयो, ये ताबूत किसने मंगाया, पस लेवर जादा ले कराना, मेरे पास एक अच्छी लकडी का ताबूत है, वो बिचना चाहता हूँ। ठेक है, मैं खुद आता हूँ, मुझे वही मिल जाना। निलेश अपने मालिक का ताबूत, घर के पीछे वाले गेट से बाहर ले जाता है, और अपने दोस्त को बेज देता है, और अपने दोस्त से सस्ता सा ताबूत ले लेता है, और चुपके से पीछे वाले गेट से आता है, और ताबूत बदल देता है, नरेश आवास लगात रिशब कहा पर गया कामचोर ये ताबूत उठाने में मेरी मदद कर रिशब ताबूत देकर समझ जाता है और निलेश को बोलता है अभी भी वक्त है निलेश मांजा लालच और बेइमानी का फल अच्छा नहीं होता और मालिक की आखरी इच्छा थी उन्हें उसी ताबूत मे लिटा करकी दफनाया जाए मैं तेरा इस काम में साथ नहीं तूँगा निलेश रिशब को एक थपड मारता है और बोलता है जैसे उसके पिता की इच्छा थी अर्जुन का अंतिम संस्कार खत्म हो जाता है और किसी को कुछ पता नहीं चलता देख रिशब बोला था ना किसी को कुछ पता नहीं चलेगा अगर मेरा साथ देता तो तेरे को भी कुछ पैसे मिल जाते जो ताबूत के बीच के मिलेंगे निलेश रिशब को हस्ते हस्ते बोलता है निलेश अपने दोस्त की दुकान पर जाता है और बोलता है और दोस्त सब बढ़िया पैसे कितने देगा उस ताबूत के देख निलेश पैसे इस ताबूत के ठाई हजार है तु मेरा दोस्त है तेरे लिए तीन हजार हैं मैं इसमें कुछ नहीं कमाऊंगा निलेश तू मेरा दोस्त है मैं तेरे से खाटे का सौदा नहीं करूँगा इस ताबूत की तीन हजार ही मिलेंगे निलेश के दोस्त ने ताबूत की लखडी बेट बनाने में इस्तेमाल कर ली जो उसने एक होटल के मालिक के लिए बनाया था उसके पास कोई चारा नहीं बचा और वो जानता था अपने दोस्तकों की वो बहुत लालची है इससे बहत करने का कोई फाइदा नहीं है उसमें उसे चार हजार रुपे दे दिये लेट चार हजार, तेरे जैसा लालची इनसान मैंने नहीं देखा तू तू मेरा दोस्त था लेकिन निलेश अपने दोस्त की बात अनसुनी कर पैसे लेकर चला गया कुछ देर बाद होटल का मालिक बढ़े के पास अपना बैड लेने आया वा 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 चा बैड हैं तेरे हाथ में तो जादू हैं अबसे अपने होटल के सारे फरनिचर का काम तेरे को ही दूंगा जी मालिक, आपको निराज नहीं करूंगा होटल का मालिक मन्यमन बोलता है इसे तो मही उसकी वाले कमरे में लगा लूँगा जो किसी विदेशी लोग ने बुकिया हैं होटल का मालक बैट को अपने होटल के कमरे में लगा देता है अगले दिन उस कमरे में रहने के लिए कोई विदेश के लोग आये थे वो विदेशी आदमी बहुत ठका हारा होता है वो फ्रेश हो कर खाना पीना खा कर सोने चला जाता है देखते ही देखते आधी रात में उस बैट के अंदर से बहुत डरावनी आवाज आती है वो घबरा जाता है और होटल के मैनेचर को बुलाता है और बोलता है इस खामराई में कुछ अजीब सी आवाज आ रही है सर ये आप का पहम होगा आप मेरी जहें आए है मैनेचर विदेशी आदमी को बोल कर चला जाता है पर आवाज आने बन नहीं हुई विदेशी आदमी को नीन नहीं आई कुछ दिर बाद बैट से एक भूत निकलता है भूत को देख विदेशी आदमी डर जाता है वो भूत अरजुन का ही होता है और बोलता है विदेशी आदमी के बोलते ही अर्जुन का भूत उसे बैट के अंदर बंद कर देता है अगली सुबा अब रूम चेक आउट करने का समय होता है मैनेजर रूम में जाकर देखता है और रूम की बैल बजाता है पर अंदर से कोई आवाज नहीं आती मैनेजर रूम खोलता है और वो बहुत जाड़ा डर जाता है क्योंकि वहाँ कोई नहीं होता लेकिन दर्वाजा अंदर से बंद था मैनेजर हैरान हो जाता है मैनेजर विदेशी आदमी का सामान स्टोर रूम में रखवा देता है अगले दिन उसी कमरे में रहने के लिए कोई और लोग आये थे पर उनके साथ भी वही हुआ जो उस विदेशी आदमी के साथ हुआ आधी रात को अरजुन का भूद बेट से निकलता है उसे देख वो लोग भी डर जाते है मैनेजर मन में सोचता है कि ये कमरा भूतिया तो नहीं वो विदेशी आदमी भी कहा गायब हो गया समझ नहीं आया अगली सुबह मैनेजर उस रूम की बैल बजाता है रूम से कोई आवाज ना आने पर वो फिर से रूम की चाबी छोटू से मंगवा कर खोलता है रूम खुलने के बाद मैनेजर की आँखे फटी की फटी रह जाती है मैनेजर देखता है कि इस बार भी अंदर कोई नहीं था मैनेजर सारी बात होटल के मालिक को बताता है हां पहले तो ये सब नहीं था जब से वो बैड आया हैं तब से ये सब हो रहा हैं जी मालिक मुझे भी यही लगता है क्यों ना मैं इस बैड को बाहर फेंग दूँ हां और किसी कमरे में दूसरा बैड लगा देई शो रूम में कुछ बैड रखे हैं होटल का मैनेजर वो बैड बाहर फेंग देता है इसी रास्ते से दो दोस्त नीलू और रिशु जाते हुए देखते हैं वाह क्या बैड है रिशु बोलता है बात तो सही है पर यहां छोड़ कर कौन गया क्यों ना इसे अपने घर ले जाए हैं मुझे तो कुछ कड़वर लग रही है इतना डरता है मैं तो इसे ले कर जाओंगा रिशु ये बात बोल कर बैट को अपने कमरे में रख देता है और उसी रात जब वो सोता है उसे भी रात को डरावनी आवाज आती है और आधी रात को अरजुन का भूद बैट से निकलता है और उसे खीच कर बंद कर देता है अगली सुबह रिशु की मा देखती है कि रिशु के कमरे में रिशु नहीं है वो घर में चारों तरफ रिशु को आवाज देती है परंतु रिशु कहीं से भी कोई जवाब नहीं देता ऐसा तो करता नहीं है मेरा बेटा रिशु आज ही कैसे मुझे बिना बताये चला गया कोई नहीं इसको आने दो फिर मैं इससे बात करती हूँ देखते ही देखते शाम हो जाती है पर रिशु घर नहीं आता ये देखकर रिशु की मा और जादा परिशान हो जाती है थोड़ी ही देर में राध हो जाती है तब ही रिशु के कमरे में रखे हुए डरावने बैट से बहुत जोरों से आवाज आने लगती है रिशु की मा तुरंत निलू को फोन लगाती है और निलू उसकी मा को सारी बात सच सच बता देता है रिशु की माँ अपने बेटे को बचाने के लिए गाउं के तांत्रिक के पास जाती है और उसे भी सारी घटना बता देती है तांत्रिक बेट पर एक ताबीज बान देता है और सारे बेट के चारो तरफ गंगा जल छिड़क देता है गंगा जल छिरकने के साथ ही अरजुन की आत्मा जलने लगती है और वो सारे लोग जिन्हें बेड में अरजुन ने कैद कर रखा था वो सब बेड से बाहर आ जाते हैं